टी ट्वेंटी सीरीज की समाप्ति के बाद अब घोषित हुई वनडे सीरीज के लिए भारत और साउथ अफ्रीका की टीमें, दोनों टीमों में खतरनाक खिलाड़ियों की हुई एंट्री। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मुकाबलों की टी ट्वेंटी सीरीज के बाद अब तीन मुकाबलों की वनडे सीरीज खेली जानी है, जहां पर टीम इंडिया की कमान सौंपी गई है के एल राहुल के हाथों में, तो एक बार फिर साउथ अफ्रीका की कमान एडन मार्करम के हाथों में ही है। तो दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आखिरकार दोनों टीमें किन खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरेगी या फिर क्या है दोनों टीमों की पूरी स्क्वाड बताएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इस ओडीआई सीरीज़ में शानदार परफॉर्मेंस करके बेहतरीन जीत दर्ज करे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं दोनों टीमों की स्क्वाड के बारे में कि आखिरकार कौन-कौन से खतरनाक खिलाड़ियों को मौका मिला है। तो दोस्तों, हम सबसे पहले बात करते हैं साउथ अफ्रीका की टीम के बारे में। तो दोस्तों, टी ट्वेंटी सीरीज़ तो जैसे तैसे दोनों टीमों के बीच एक एक की बराबरी पर छूटी, लेकिन अब वनडे सीरीज़ में यहाँ पर निर्णय निकालने के लिए दोनों टीमें उतरेगी। तो दोस्तों, साउथ अफ्रीका की टीम की कप्तान की हम बात करते हैं, यहाँ पर एडन मार्करम को एक बार फिर कप्तानी सौंपी गई है, यानी कि तेम्बा बाउमा को टीम में जगह नहीं मिली है। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों दूसरे खिलाड़ी की हम बात करें तो ओटनील बार्टमैन को जगह मिली है दूसरे खिलाड़ी के तौर पर, तो तीसरे खिलाड़ी के तौर पर नांद्रे बर्गर हैं, जबकि चौथे खिलाड़ी की बात करें तो वो है टोनी डी जॉर्जी, ये भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो वहीं पर नंबर पाँच पर रिजा हेंड्रिक्स है, तो नंबर छः पर हेनरिक क्लासेन हमें खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं पर नंबर सात पर केशव महाराज उतरेंगे, तो नंबर आठ पर मिहेलाली मम्पोंगवाना उतरने वाले हैं। तो वहीं पर नंबर नौ पर डेविड मिलर को जगह मिली है, तो नंबर दस पर वियान मुल्डर है, जबकि नंबर ग्यारह की हम बात करें तो यहाँ पर एंडिले फेलक्वायो है, तो नंबर बारह पर तबरेज शम्सी है, नंबर तेरह पर राशि वैंडर डुसेन है, तो नंबर चौदह पर काइल वेरेन है। तो वहीं पर पंद्रहवें खिलाड़ी के तौर पर लिजाद विलियम्स को जगह मिली है। यानी कि दोस्तों गेंदबाजी से लेकर बल्लेबाजी तक देखा जाए तो काफ़ी शानदार टीम नजर आ रही है। सबसे पहले हम गेंदबाजों की बात करें तो तबरेज शम्सी यहाँ पर खतरनाक गेंदबाज साबित हो सकते हैं। तो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर गेंदबाजी में केशव महाराज भी इस टीम के बेहतरीन गेंदबाज है, स्पिन गेंदबाजी में वो अच्छा अटैक कर सकते हैं। तो इसके अलावा वियान मुल्डर, नांद्रे बर्गर भी अच्छी गेंदबाजी करके दिखा सकते हैं। यानी कि गेंदबाजी देखा जाए तो ठीक ठाक नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी में कप्तान एडन मार्करम बड़ा रोल निभाते हुए नजर आएंगे। तो वहीं पर इसके अलावा Reeza Hendricks, Heinrich Klaasen, David Miller जैसे बल्लेबाजों से भी इस टीम को काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी। तो वहीं पर राशि वैन डेर डुसेन भी कमाल कर सकते हैं। दूसरी तरफ टीम इंडिया की बात करें तो भारतीय टीम की कमान इस सीरीज़ में के एल राहुल के हाथ में रहने वाली है। यानी कि टीम इंडिया के कप्तान के एल राहुल होंगे तो के एल राहुल से बल्ले के साथ साथ कप्तानी में भी कमाल दिखाने का यहाँ पर पूरा मौका रहेगा। वैसे विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर एक खेलते हुए नजर आएंगे तो यहाँ पर कमाल कर सकते हैं के एल राहुल। तो वहीं पर इसके बाद दूसरे खिलाड़ी की हम बात करें तो यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को टीम में जगह मिली है। ऋतुराज गायकवाड़ की हालिया फॉर्म की बात करें तो कमाल का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो ऐसे में यहाँ पर इस सीरीज़ में भी ये कमाल का परफॉर्मेंस करते हुए हमें दिखेंगे। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों तीसरे खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर तिलक वर्मा को जगह मिली है। तिलक वर्मा ने भी टी ट्वेंटी में अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन बड़ी पारी अभी भी इनके बल्ले से नहीं निकली है। तो ऐसे में यहाँ पर इस सीरीज़ में अगर इन्हें बल्लेबाजी का मौका मिलता तो कमाल रहेगा इनके लिए। तो वहीं पर चौथे खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर श्रेयस अय्यर को टीम में जगह दी गई है। श्रेयस अय्यर एक शानदार बल्लेबाज है जो कि यहाँ पर टीम के लिए मिडिल ऑर्डर में कमाल की बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो इनसे भी शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी और हालिया फॉर्म की बात करें तो श्रेयस अय्यर का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है। तो वहीं पर दोस्तों पांचवें खिलाड़ी की हम बात करें तो यहाँ पर संजू सैमसन को टीम में जगह मिली है। संजू सैमसन भी बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज शामिल किए गए हैं, लेकिन अगर इन्हें प्लेइंग इलेवन में जगह मिलती है तो फिर ये बतौर बल्लेबाजी खेलते हुए नजर आएंगे, क्योंकि के एल राहुल ही विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे। तो वहीं पर इसके बाद छठे खिलाड़ी की हम बात करें तो वो रिंकू सिंह है। टी ट्वेंटी में अपना लोहा मनवा लेने वाले रिंकू सिंह को यहां पर कमाल का परफॉर्मेंस करना होगा और वनडे में भी अपनी छाप छोड़नी होगी। एक फिनिशर का रोल इन्हें यहां पर भी निभाते हुए हम देखेंगे। तो वहीं पर इसके बाद सातवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर अक्षर पटेल को जगह मिली है। अक्षर पटेल भी कमाल का परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी दो टी ट्वेंटी मुकाबलों में दो बार मैन ऑफ द मैच बने थे। तो उसी कॉन्फिडेंस को ये यहाँ पर भी दिखाना चाहेंगे और टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस करना चाहेंगे। तो वहीं पर दोस्तों आठवें खिलाड़ी के तौर पर दीपक चहर को टीम में जगह मिली है। दीपक चहर भी गेंद और बल्ले दोनों से कमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर टीम इनसे सिर्फ गेंद की ही उम्मीद करेगी, क्योंकि अगर ये गेंद से कमाल करते हैं तो फिर बल्लेबाजी में कमाल करने की इन्हें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो दीपक से भी यहाँ पर शानदार परफॉर्मेंस की हम उम्मीद कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों नौवें खिलाड़ी की हम बात करें तो यहाँ पर कुलदीप यादव टीम इंडिया में मौजूद है। कुलदीप यादव भी काफ़ी शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं और पिछले टी ट्वेंटी मुकाबले में भी इन्होंने पाँच विकेट चटका कर कमाल किया था। तो एक बार फिर ये इसी प्रकार का परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो वहीं पर इसके बाद दसवें खिलाड़ी के तौर पर मुकेश कुमार को जगह मिली है। मुकेश कुमार भी काफ़ी शानदार गेंदबाजी करके सभी को प्रभावित कर रहे हैं। तो एक बार फिर वनडे क्रिकेट में भी इनसे उसी प्रकार की गेंदबाजी की हम उम्मीद कर सकते हैं। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों ग्यारहवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर अर्शदीप सिंह को मौका मिला है। अर्शदीप सिंह भी अपनी गेंदबाजी से सभी को प्रभावित करते हुए आ रहे हैं। तो एक बार फिर बेहतरीन गेंदबाजी की इनसे वनडे क्रिकेट में भी उम्मीद होगी।
वैसे अब तक के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इनका परफॉर्मेंस भी लाजवाब रहा है। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों बारहवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर आवेश खान को टीम में जगह मिली है। आवेश खान भी कमाल का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने यहाँ पर पिछला टी ट्वेंटी जब सीरीज़ खेली थी तो उसमें उस प्रकार का परफॉर्मेंस नहीं रहा था, लेकिन यहाँ पर अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद हम करेंगे। तो वहीं पर तेरहवें खिलाड़ी के तौर पर ऑलराउंडर वाशिंगटन सुंदर को जगह दी गई है। वाशिंगटन सुंदर ने भी वनडे क्रिकेट में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है, तो एक बार फिर यहाँ पर उसी प्रकार के परफॉर्मेंस की इनसे उम्मीद होगी। जबकि दोस्तों चौदहवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर युजवेंद्र चहल को टीम में जगह मिली है। स्पिन गेंदबाजी में युजवेंद्र चहल कमाल कर सकते हैं, तो एक बार फिर हम कुलचा की जोड़ी को साथ खेलते हुए भी देख सकते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर देखना काफ़ी लाजवाब होगा। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों पंद्रहवें खिलाड़ी के तौर पर रजत पाटीदार को टीम में जगह मिली है। रजत को बतौर बल्लेबाज यहाँ पर टीम में शामिल किया गया क्योंकि काफ़ी शानदार फॉर्म उनकी चल रही है। तो वहीं पर इसके बाद सोलहवें खिलाड़ी की हम बात करें तो यहाँ पर साई सुदर्शन को मौका मिला है। ये भी एक बेहतरीन प्लेयर हैं जिनकी फॉर्म भी काफ़ी शानदार है। यानी कि दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो भारतीय टीम तो काफ़ी मजबूत लग रही है। तो दोस्तों आपके हिसाब से आपको क्या लगता है, भारतीय टीम इस स्क्वाड के साथ यहाँ पर साउथ अफ्रीका की टीम को पराजित कर पाएगी? आप हमें अपनी राय कमेंट में दें। साथ ही दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि आखिरकार इस सीरीज़ के तीनों वनडे मुकाबले कब और किस मैदान पर खेले जाने हैं और आप इन मुकाबलों को कब लाइव देख सकेंगे। तो दोस्तों पहला वनडे मुकाबला जोहान्सबर्ग में खेला जाना है, जो कि दोस्तों खेला जाएगा संडे 17 दिसंबर को। यह मुकाबला भारतीय समय अनुसार दोपहर के एक बजकर तीस मिनट पर शुरू होगा, जिसे आप लाइव देख, देख सकेंगे भारतीय समय अनुसार दोपहर के एक बजकर तीस मिनट पर। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों दूसरे मुकाबले की बात करें तो दूसरा मुकाबला जॉर्जी पार्क में खेला जाना है। ये मुकाबला खेला जाएगा भारतीय समय अनुसार शाम के चार बजकर तीस मिनट पर। यह मुकाबला 19 दिसंबर को खेला जाएगा। इसके बाद दोस्तों सीरीज का आखिरी मुकाबला पार्ल में खेला जाना है, जो कि खेला जाएगा 21 दिसंबर को। यह मुकाबला भी भारतीय समय अनुसार शाम के चार बजकर तीस मिनट पर ही शुरू होगा। यानी कि दोस्तों दो मुकाबलों को आप चार बजकर तीस मिनट तो एक मुकाबले को एक बजकर तीस मिनट पर लाइव देख सकेंगे। तो दोस्तों क्या लगता है आपको इस सीरीज में टीम इंडिया जीत दर्ज कर पाएगी? हमें अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद दोस्तों।